bilkis bano case के 11 दोषियों की रिहाई के खिलाफ याचिका पर Supreme Court ने गुजरात सरकार को भेजा नोटिस की अहम टिप्पणी। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। bilkis bano case के 11 दोषियों की रिहाई के खिलाफ याचिका पर Supreme Court में सुनवाई 18 अप्रैल के लिए टल गई है। सोमवार को Supreme Court ने पीड़िता की याचिका पर गुजरात सरकार और दोषियों से जवाब मांगा। इसका दोषियों के वकील ने सुभाषिनी अली और महुआ मोइत्रा की याचिका पर विरोध किया। उन्होंने कहा कि बाहरी लोगों को दखल की इजाजत नहीं मिलनी चाहिए। शीर्ष अदालत ने गुजरात सरकार को दोषियों की सजा में छूट संबंधित फाइल के साथ 18 अप्रैल को तैयार रहने के आदेश दिए हैं। गुजरात के गोधरा में साबरमती एक्सप्रेस के एक डिब्बे में आगजनी की घटना के बाद भड़के दंगे के दौरान साल 2002 में बिल्किस के साथ गैंगरेप किया गया था। साथ ही उनके परिवार के सात सदस्यों की हत्या कर दी गई थी। इस मामले में अदालत ने 21 जनवरी 2008 को 11 दोषियों को उम्र कैद की सजा सुनाई थी। इसके बाद से सभी 11 दोषी गोधरा जेल में बंद थे और पिछले साल 15 अगस्त को उन सभी को रिहा कर दिया गया था। जस्टिस के एम जोसेफ और जस्टिस बीवी नागरत्ना की पीठ ने मामले की सुनवाई के लिए 18 अप्रैल की तारीख मुकर्रर करते हुए कहा कि इसमें कई मुद्दे शामिल हैं और इस मामले को विस्तार से सुनने की आवश्यकता है। कोर्ट ने सुनवाई के दौरान कहा कि वह इस मामले में भावनाओं के साथ सुनवाई के बजाय कानून के विभिन्न पहलुओं पर विचार करेगा। बता दें कि 4 जनवरी को जस्टिस अजय रस्तोगी और जस्टिस बेला एम त्रिवेदी की पीठ के समक्ष यह मामला आया था, लेकिन जस्टिस त्रिवेदी ने बिना कोई कारण बताए मामले की सुनवाई से खुद को अलग कर लिया था। bilkis bano ने अपनी लंबित रीट याचिका में यह कहा है कि राज्य सरकार ने Supreme Court की तरफ से निर्धारित कानून की पूरी तरह से अनदेखी करते हुए एक आदेश पारित किया है। Bureau report, Trigger Newz.